माध्यम की पाठशाला में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम NCERT के कक्षा 9वीं के गणित की प्रशनावली 13.8 के सभी प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न एक, प्रश्न एक में दोस्तों हमें कहा गया उस गोले का आयतन ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या निम्न है। ठीक है, पहले भाग में सात सेंटीमीटर, दूसरे भाग में जीरो दशमलव छह तीन मीटर। ठीक है, तो पहले पहले भाग को हल कर लेते हैं। गोला हो गया हमारा, दिया गया है गोले की त्रिज्या कितनी है, सात सेंटीमीटर, ये हमें दिया गया पहले भाग में। ठीक है, हम जानते हैं गोले के आयतन का सूत्र होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब, मान रख देंगे हम। ठीक है, चार बटा तीन तो चार बटा तीन हो गया, पाई को रख दिया बाईस बटे सात, आर की जगह रख देंगे सात, तो ये हो जाएगा सात का क्यूब। सात का क्यूब है तो सात गुणा सात गुणा सात लिख देंगे। ठीक है, अब ये सात और ये वाला सात आपस में कट जाएगा, तो दो ही सात बचेंगे ऊपर और नीचे कोई सात नहीं बचेगा। तो ये आ जाएगा हमारा गोले का आयतन चार बटा तीन गुणा बाईस, ये सात तो चला जाएगा, गुणा सात गुणा सात। ठीक है, इस सबको गुणा करेंगे ऊपर वालों को, चार गुणा बाईस गुणा सात गुणा सात, तो हमें मिलेगा चार हजार तीन सौ बारह। ठीक है, और नीचे रह जाएगा तीन। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा और हल कर लेंगे। ठीक है, तो हमें मिलेगा चौदह सौ सैंतीस सही एक बटा तीन। ठीक है, कैसे, तीन का भाग देंगे चार हजार तीन सौ बारह में। ठीक है, तो हमें मिलेगा एक हजार चार सौ सैंतीस और जो शेषफल मिलेगा वो मिलेगा एक। ठीक है, तो ये हो जाएगा एक बटा तीन। तो इसको हम कहते हैं चौदह सौ सैंतीस सही एक बटा तीन सेंटीमीटर क्यूब। ये हमारे गोले का आयतन आ गया और यही प्रश्न के पहले भाग का उत्तर है हमारा। प्रश्न के दूसरे भाग में हमें त्रिज्या दे रखी है जीरो दशमलव छह तीन मीटर। ठीक है, मीटर है याद रखिए। तो हमने लिख लिया दिया, दिया गया है गोले की त्रिज्या आर बराबर जीरो दशमलव छह तीन मीटर। ठीक है, गोले के आयतन का सूत्र लिख लिया हमने चार बटा तीन पाई आर क्यूब। अब मान रख देंगे हम चार बटा तीन, ठीक है, बाईस पाई की जगह रखा बाईस बटे सात और आर की जगह रखेंगे जीरो दशमलव छह तीन, तो ये हो जाएगा जीरो दशमलव छह तीन का क्यूब। ठीक है, अब जीरो दशमलव छह तीन के क्यूब को खोल लेते हैं, तो चार बटा तीन तो वही रहा, बाईस बटे सात, जीरो दशमलव छह तीन का क्यूब होगा जीरो दशमलव छह तीन गुणा जीरो दशमलव छह तीन गुणा जीरो दशमलव छह तीन। ठीक है, अब आप देखिए ये जो जीरो दशमलव छह तीन है इसमें ये तीन का भाग देंगे तो हमें कितना मिलेगा जीरो दशमलव दो एक, तो ये लिख दिया हमने। ठीक है, अब देखिए ये जो जीरो दशमलव छह तीन है इसमें ये सात का भाग देंगे तो हमें मिलेगा जीरो दशमलव जीरो नौ, तो वो लिख दिया हमने। ठीक है, और बाकी चीजों को लिख दिया, चार को चार लिखा, बाईस को बाईस लिखा और जीरो दशमलव छह तीन को जीरो दशमलव छह तीन लिखा। ठीक है, अब हम इसका गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा एक दशमलव जीरो पाँच लगभग लगभग। ठीक है, तो हम कह सकते हैं गोले का आयतन कितना होगा एक दशमलव जीरो पाँच मीटर क्यूब, क्योंकि त्रिज्या मीटर में दे रखी थी। ठीक है, लगभग, ठीक है, क्योंकि इसका गुणन गुणा करने पे हमें लगभग ही मिलेगा ये उत्तर। तो गोले का आयतन आ गया हमारा एक दशमलव जीरो पाँच मीटर क्यूब लगभग, और यही हमारे प्रश्न के दूसरे भाग का उत्तर है दोस्तों। प्रश्न दो में हमें कहा गया है उस ठोस गोलाकार गेंद द्वारा हटाए गए या विस्थापित किए गए पानी का आयतन ज्ञात कीजिए जिसका व्यास, ठीक है, गोलाकार गेंद का व्यास दे रखा है हमें निम्न, पहले भाग में अट्ठाईस सेंटीमीटर, दूसरे भाग में जीरो दशमलव दो एक मीटर। ठीक है, तो हम पहले पहले भाग को हल कर लेते हैं। ठीक है, तो कितना पानी को विस्थापित करेगा गोलाकार, ठोस गोलाकार गेंद, जितना उसका आयतन होगा। तो हमें इस ठोस गोलाकार गेंद का आयतन निकालना है दोनों ही भागों में, ठीक है। तो हमें जो दिया गया वो लिख लिया हमने, गेंद का व्यास d बराबर अट्ठाईस सेंटीमीटर, पर व्यास से कुछ नहीं होता, हमें त्रिज्या निकालनी होगी। तो गेंद की त्रिज्या कितनी होगी, आर बराबर डी बटा दो, व्यास बटे दो, व्यास अट्ठाईस है तो अट्ठाईस बटे दो, यानी कि त्रिज्या हमारी आ गई चौदह सेंटीमीटर। अब हमें सूत्र पता है गोले के आयतन का, चार बटा तीन पाई आर क्यूब, ठीक है। तो अब मान रख देंगे, चार बटा तीन रख दिया और पाई की जगह रख दिया बाईस बटे सात, आर की जगह रख दिया चौदह, तो ये हो जाएगा चौदह का क्यूब। अब चौदह के क्यूब को खोल लेंगे तो गेंद का आयतन हो जाएगा चार बटा तीन गुणा बाईस बटा सात गुणा चौदह गुणा चौदह गुणा चौदह, चौदह के क्यूब को खोल लिया। अब आप देखिए ये चौदह में इस सात का भाग देंगे तो दो बचेगा, ठीक है, ये वाला दो बचेगा, बाकी सबको वैसे ही लिख लेंगे। चार बटे तीन को चार बटे तीन लिखा, बाईस को बाईस लिखा, ये दो हो गया और बाकी चौदह गुणा चौदह। अब इसको हल कर लेंगे तो हमें मिलेगा चौंतीस हजार चार सौ छियानवे। चार गुणा बाईस गुणा दो गुणा चौदह गुणा चौदह करेंगे तो हमें मिलेगा चौंतीस हजार चार सौ छियानवे और नीचे बट्टे में तीन है तो बट्टे में तीन, ठीक है। अब अगर इसको हम तीन से भाग देंगे तो हमें मिलेगा ग्यारह हजार चार सौ अंठानवे सही दो बटा तीन, दो शेषफल होगा हमारा, ठीक है। तो दो बटा तीन लिखेंगे तो इसको क्या क्या बोलेंगे, ग्यारह हजार चार सौ अंठानवे सही दो बटा तीन सेंटीमीटर क्यूब। ये हमारे गोले का आयतन आ गया। तो हम कह सकते हैं गेंद द्वारा हटाए गए विस्थापित पानी का आयतन कितना होगा, ग्यारह हजार चार सौ अंठानवे सही दो बटा तीन सेंटीमीटर क्यूब। और यही हमारे प्रश्न के पहले भाग का उत्तर है दोस्तों। दोस्तों जैसे हमने पहले भाग को हल किया वैसे ही हम दूसरे भाग को हल करेंगे, ठीक है। दूसरे भाग में हमें व्यास दे रखा है जीरो दशमलव दो एक मीटर, तो डी बराबर जीरो दशमलव दो एक मीटर हो गया। अब हम इसकी त्रिज्या निकाल लेते हैं, तो गेंद की त्रिज्या होगी आर बराबर डी बटा दो, यानी कि व्यास बटा दो, व्यास है जीरो दशमलव दो एक, तो जीरो दशमलव दो एक बटा दो, त्रिज्या हमारी आ जाएगी जीरो दशमलव एक जीरो पांच मीटर, ठीक है। अब हम जानते हैं गोले के आयतन का सूत्र चार बटा तीन पाई आर क्यूब, मान रख देंगे चार बटा तीन पाई की जगह बाईस बटा सात और आर की जगह रख देंगे जीरो दशमलव एक जीरो पाँच, तो ये हो जाएगा जीरो दशमलव एक जीरो पाँच का क्यूब, ठीक है। अब जीरो दशमलव एक जीरो पाँच के क्यूब को खोल लेंगे, ठीक, चार बटा तीन बाईस बटा सात, जीरो दशमलव एक जीरो पाँच के क्यूब को खोला तो मिला जीरो दशमलव एक जीरो पाँच गुणा जीरो दशमलव एक जीरो पाँच गुणा जीरो दशमलव एक जीरो पाँच, ठीक है। अब इसको पूरे को हल करेंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा गेंद का आयतन जीरो दशमलव जीरो जीरो चार आठ पाँच एक मीटर क्यूब, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि गेंद द्वारा हटाए गए विस्थापित पानी का आयतन कितना है, जीरो दशमलव जीरो जीरो चार आठ पाँच एक मीटर क्यूब। और यही हमारे प्रश्न के इस भाग का उत्तर है दोस्तों। प्रश्न तीन, प्रश्न तीन में दोस्तों हमें दिया गया धातु की एक गेंद का व्यास चार दशमलव दो सेंटीमीटर है। यदि इस धातु का घनत्व आठ दशमलव नौ ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब है तो इस गेंद का द्रव्यमान, ठीक है, मतलब उसका भार ज्ञात कीजिए। तो हमें घनत्व दे रखा है, ठीक है, तो द्रव्यमान ज्ञात करने के लिए हमें आयतन की और आवश्यकता होगी, क्योंकि हम जानते हैं द्रव्यमान बराबर होता है घनत्व गुणा आयतन, ठीक है। तो पहले हम आयतन निकाल लेते हैं धातु की गेंद का।
तो जो दिया गया वो लिख लेते हैं, गेंद का व्यास दे रखा है हमें चार दशमलव दो सेंटीमीटर, तो डी बराबर हो गया चार दशमलव दो। पर हमें क्या निकालनी है, गेंद की त्रिज्या। तो त्रिज्या होगी व्यास बटे दो, मतलब डी बटे दो, यानी कि चार दशमलव दो बटे दो, तो त्रिज्या आर आ जाएगी हमारी दो दशमलव एक सेंटीमीटर। अब हम जानते हैं गोले के आयतन का सूत्र होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ठीक है, मान रख देंगे हम, ठीक है। तो गेंद का आयतन कितना हो जाएगा, चार बटे तीन, पाई की जगह रख देंगे बाईस बटे सात, आर कितना दो दशमलव एक, तो आर की जगह रख देंगे हम दो दशमलव एक, तो ये हो जाएगा दो दशमलव एक का क्यूब, ठीक है। अब हम दो दशमलव एक के क्यूब को खोल लेते हैं, तो ये हो जाएगा दो दशमलव एक गुणा दो दशमलव एक गुणा दो दशमलव एक, ठीक है। अब आप देखिए ये जो तीन है और सात है, तीन गुणा सात कितना हुआ इक्कीस, इसको ये दो दशमलव एक से भाग देंगे भाग देंगे दो दशमलव एक में तीन और सात का, तो हमें क्या मिलेगा, क्योंकि तीन और सात हो जाएगा इक्कीस, तो दो दशमलव एक में इक्कीस का भाग देंगे तो जीरो दशमलव एक मिल जाएगा हमें, ठीक है। और बाकी चीज़ों को हम वैसे ही लिख लेते हैं, चार बाईस, ये हो गया जीरो दशमलव एक, फिर दो दशमलव एक गुणा दो दशमलव एक, ठीक है। तो गेंद का आयतन हमारा आ जाएगा, इसको हल करेंगे तो ठीक है अड़तीस दशमलव आठ जीरो आठ सेंटीमीटर क्यूब, तो गेंद का आयतन आ गया। अब हम गेंद का द्रव्यमान ज्ञात करेंगे। ये हमने गेंद का आयतन निकाल लिया है, ठीक है, अड़तीस दशमलव आठ जीरो आठ सेंटीमीटर क्यूब। हमें प्रश्न में दिया गया है कि धातु का घनत्व कितना है, आठ दशमलव नौ ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब, तो हमने लिख लिया धातु का घनत्व है आठ दशमलव नौ ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। अब दोस्तों हम जानते हैं द्रव्यमान का जो सूत्र होता है वो होता है घनत्व गुणा आयतन, ठीक है, या कह लें कि घनत्व होता है द्रव्यमान बटे आयतन, तो द्रव्यमान कितना होगा, घनत्व गुणा आयतन। घनत्व हमें दिया हुआ है आठ दशमलव नौ ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब, आयतन हमने निकाल लिया है, ठीक है। तो अब दोनों का गुणा कर देंगे तो गेंद का द्रव्यमान आ जाएगा धातु का घनत्व गुणा गेंद का आयतन, ठीक है। तो धातु का घनत्व है आठ दशमलव नौ, तो हमने आठ दशमलव नौ लिख दिया। गेंद का आयतन है अड़तीस दशमलव आठ जीरो आठ, तो हमने वो लिख दिया। अब इसका गुणा कर लेंगे तो गेंद का द्रव्यमान आ जाएगा हमारा तीन सौ पैंतालीस दशमलव तीन नौ एक दो, ठीक है। पर हमें और किसमें आएगा, ये ग्राम में आएगा, ठीक है। तो ग्राम में लिखने के लिए हम सिर्फ दशमलव के दो के बाद तक लिखते हैं, ठीक है। तो हम लिख देंगे गेंद का द्रव्यमान होगा तीन सौ दस, तीन सौ पैंतालीस दशमलव तीन नौ ग्राम लगभग, क्योंकि हमने एक दो को हटा दिया, ठीक है। तो ये लगभग तीन सौ पैंतालीस दशमलव तीन नौ ग्राम लगभग, यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है दोस्तों। चार, प्रश्न चार में दोस्तों हमें दिया गया है चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास का लगभग एक चौथाई है, तो चंद्रमा का आयतन पृथ्वी के आयतन की कौन सी भिन्न होगा, मतलब कि चंद्रमा का जो आयतन है पृथ्वी के आयतन का आधा होगा, एक चौथाई होगा, कौन सी भिन्न होगा, एक बटे आठ होगा, एक बटे दस होगा, वो हमें ज्ञात करना है, ठीक है। तो हम मान लेते हैं कि पृथ्वी का व्यास कैपिटल डी है, तो पृथ्वी की त्रिज्या कैपिटल आर कितनी हो जाएगी, व्यास बटे दो, डी बटा कैपिटल डी बटा दो, यानी कैपिटल आर हो गया हमारा कैपिटल डी बटा दो, पृथ्वी की त्रिज्या कैपिटल आर हो गई हमारी कैपिटल डी बटा दो। हमें दिया गया चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास का लगभग एक चौथाई है, तो चंद्रमा का व्यास स्मॉल डी कितना हो जाएगा, कैपिटल डी बटे चार, ठीक है, क्योंकि कैपिटल डी क्या है, पृथ्वी का व्यास, ठीक है।
तो चंद्रमा की त्रिज्या कितनी हो जाएगी, चंद्रमा का व्यास बटे दो, चंद्रमा का व्यास कितना है स्मॉल डी, तो स्मॉल डी बटे दो, और स्मॉल डी का मान कितना है डी बटे चार, तो स्मॉल डी की जगह रख देंगे डी बटे चार, तो ये हो जाएगा डी बटे चार बटे दो, चार नीचे जाएगा तो ये हो जाएगा डी बटे आठ। तो चंद्रमा की त्रिज्या हमारी स्मॉल are आ गई डी बटे आठ, ठीक है। अब दोस्तों हमने अध्याय 13 के परिचय के वीडियो में पढ़ा था गोले के आयतन का सूत्र चार बटा तीन पाई आर क्यूब, आर है त्रिज्या उस गोले की, ठीक है। तो पृथ्वी का आयतन क्या होगा, चार बटा तीन पाई और पृथ्वी के त्रिज्या का क्यूब, पृथ्वी की त्रिज्या क्या है कैपिटल आर, तो हो जाएगा कैपिटल आर क्यूब, ठीक है। चंद्रमा का आयतन क्या होगा, चार बटा तीन पाई आर क्यूब, आर कौन सा होगा चंद्रमा का त्रिज्या, तो चंद्रमा की त्रिज्या कितनी है स्मॉल are, तो हमने लिख दिया स्मॉल आर क्यूब, ठीक है। तो हमने पृथ्वी का आयतन और चंद्रमा का आयतन ज्ञात कर लिया। अब हम देखेंगे कि चंद्रमा का आयतन कितना है पृथ्वी के आयतन का, ठीक है। तो दोस्तों हमने चंद्रमा की जो त्रिज्या है डी बटा आठ निकाली थी, चंद्रमा का आयतन निकाला था चार बटा तीन pi r small cube, pi small r cube, ठीक है। पृथ्वी की त्रिज्या कैपिटल आर थी कैपिटल डी बटा दो, और पृथ्वी का आयतन था चार बटा तीन पाई कैपिटल आर क्यूब, ठीक है। तो चंद्रमा का आयतन बटे पृथ्वी का आयतन क्या होगा, चंद्रमा का आयतन रख देते हैं चार बटा तीन pi r pi small r cube रख दिया, बटे पृथ्वी का आयतन, पृथ्वी का आयतन कितना चार बटा तीन pi r capital R cube, ठीक है, वो रख दिया। अब चार बटा तीन से चार बटा तीन कट जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा, तो क्या बचेगा स्मॉल आर क्यूब बटे capital R cube. Small r का मान रख देता है डी बटे आठ, तो हमने रख दिया डी बटे आठ का क्यूब हो गया। कैपिटल आर का मान रख देते हैं डी बटे टू, तो डी बटे टू का मान हो गया, तो ये डी क्यूब हो जाएगा, ठीक है। और नीचे आठ का क्यूब है तो बट्टे में आठ गुणा आठ गुणा आठ लिख दिया। उसी प्रकार नीचे ये डी क्यूब हो जाएगा और बटे में दो है तो बटे में दो गुणा दो गुणा दो लिख दिया। डी क्यूब से डी क्यूब कट जाएगा। अब देखिए ये ऊपर बटे में आठ गुणा आठ गुणा आठ है तो ये नीचे आ जाएगा, और ये नीचे वाले के बटे में है दो गुणा दो गुणा दो तो ये ऊपर चला जाएगा। तो ये हमें मिलेगा दो गुणा दो गुणा दो बटे आठ गुणा आठ गुणा आठ। दो गुणा दो गुणा दो कितना होता है आठ, तो उससे एक आठ कट जाएगा तो बचेंगे नीचे दो आठ, तो आठ गुणा आठ कितने होते हैं चौंसठ, तो हमें मिलेगा एक बटे चौंसठ, ठीक है। तो चंद्रमा का आयतन क्या होगा एक बटे चौंसठ, और ये पृथ्वी के आयतन को हम ऊपर ले जाएंगे, ठीक है, जो नीचे पृथ्वी का आयतन इसको ऊपर ले जाएंगे यहाँ पर, तो चंद्रमा का आयतन हो जाएगा एक बटे चौंसठ गुणा पृथ्वी का आयतन। तो यहाँ से हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं, अतः चंद्रमा का आयतन पृथ्वी के आयतन का एक बटे चौंसठवां हिस्सा है, ठीक है। और यही हमारे प्रश्न का उत्तर होगा एक बटे चौंसठ। प्रश्न पांच, प्रश्न पांच में दोस्तों हमें दिया गया व्यास दस दशमलव पांच सेंटीमीटर वाले एक अर्धगोलाकार कटोरे में कितने लीटर दूध आ सकता है, ठीक है। तो कितना दूध आ सकता है मतलब उसका आयतन बताना है हमें अर्धगोलाकार कटोरे का, और किसमें बताना है लीटर में बताना है, ठीक है। तो जो हमें दिया गया वो लिख लेते हैं हम। अर्धगोलाकार कटोरे का व्यास जो है दिया गया हमें दस दशमलव पांच सेंटीमीटर, तो स्मॉल डी बराबर हो गया दस दशमलव पांच सेंटीमीटर। अब हमें चाहिए अर्धगोलाकार कटोरे की त्रिज्या, तो स्मॉल आर बराबर होगा स्मॉल डी बटे दो, स्मॉल डी मतलब व्यास बटे दो, व्यास है दस दशमलव पाँच, तो दस दशमलव पाँच बटे दो, ठीक है। तो हमारी त्रिज्या आ जाएगी आर बराबर पाँच दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर।
अब हम जानते हैं अर्धगोले का आयतन का सूत्र होता है दो बटा तीन पाई आर क्यूब। मान रख देंगे सबका, तो कटोरे का आयतन कितना जाएगा, दो बटा तीन गुणा पाई की जगह रखा बाईस बटे सात, आर की जगह रखा पाँच दशमलव दो पाँच, तो ये हो जाएगा पाँच दशमलव दो पाँच का क्यूब। अब पाँच दशमलव दो पाँच के क्यूब को हम तीन बार लिख लेंगे, ठीक है। तो पाँच दशमलव दो पाँच गुणा पाँच दशमलव दो पाँच गुणा पाँच दशमलव दो पाँच, ठीक है। अब आप इधर देखिए, ये जो पाँच दशमलव दो पाँच है इसको जब हम सात से भाग देंगे तो बचेगा जीरो दशमलव सात पाँच, फिर उस जीरो दशमलव सात पाँच को इस तीन से भाग देंगे तो बचेगा जीरो दशमलव दो पाँच, वो हमने यहाँ लिख दिया, ठीक है। बाकी फिर दो लिखा, बाईस लिखा, पाँच दशमलव दो पाँच लिखा और पाँच दशमलव दो पाँच लिखा। अब अब आप देखिए दो गुणा जीरो दशमलव दो पाँच कितना होगा, जीरो दशमलव पाँच गुणा बाईस करेंगे तो मिल जाएगा हमें ग्यारह, तो ये तीनों मिला के हो जाएंगे ग्यारह, और फिर बाकी पाँच दशमलव दो पाँच गुणा पाँच दशमलव दो पाँच हमने लिख दिया। तो कटोरे का आयतन इन तीनों को हल करेंगे, तीनों को गुणा करेंगे तो हमें आ जाएगा तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर क्यूब लगभग, ठीक है। कुछ दशमलव में आएगा तो हम लगभग लिख देते हैं। तो हमने कटोरे का आयतन तो निकाल ही लिया, ठीक है। अब हम जानते हैं कि एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब बराबर होता है एक लीटर, तो एक सेंटीमीटर क्यूब कितना होगा, एक बटे एक हज़ार लीटर, ठीक है। ये एक हज़ार नीचे चला जाएगा, पर हमें कितना चाहिए, तीन सौ तीन सेंटीमीटर क्यूब। तीन सौ तीन सेंटीमीटर क्यूब कितना होगा, तीन सौ तीन गुणा एक बटे एक हज़ार, ठीक है, ये लीटर में आ जाएगा, ठीक है। तीन सौ तीन में एक हज़ार का भाग देंगे तो हमें मिलेगा जीरो दशमलव तीन जीरो तीन लीटर, ठीक है। तो तीन सौ तीन सेंटीमीटर क्यूब हमारा कितना आ गया, जीरो दशमलव तीन जीरो तीन लीटर। तो हम कह सकते हैं अतः अर्धगोलाकार कटोरे में जीरो दशमलव तीन जीरो तीन लीटर दूध आ सकता है लगभग, ठीक है, क्योंकि ये जो हमारा कटोरे का आयतन आया था वो भी लगभग था, ठीक है। तो जीरो दशमलव तीन जीरो तीन लीटर लगभग, यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है दोस्तों। प्रश्न छह, प्रश्न छह में दोस्तों हमें दिया गया है एक अर्धगोलाकार टंकी एक सेंटीमीटर मोटी एक लोहे की चादर से बनी है। यदि इसकी आंतरिक त्रिज्या एक मीटर है, मतलब अर्धगोलाकार टंकी की आंतरिक त्रिज्या एक मीटर है, तो इस टंकी को बनाने में लगे लोहे का आयतन ज्ञात कीजिए। इस तरह की हमारी टंकी है और ये लोहे की चादर से बनी है, ठीक है। जो हमें दिया गया वो लिख लेते हैं हम। अर्धगोलाकार टंकी की आंतरिक त्रिज्या हमें दे रखी है तो एक मीटर, ठीक है। तो हमने आर बराबर एक मीटर मान लिया, तो ये आंतरिक त्रिज्या है, ठीक है। ये काले वाले हिस्से से पीछे तक, ठीक है, आंतरिक त्रिज्या, ठीक है, कितनी है, एक मीटर। और हमें दे रखा है चादर की मोटाई, चादर की मोटाई कितनी होगी, ये जो काला काला भाग दिख रहा है ये मोटाई है, ये हमें दे रखी है एक सेंटीमीटर, तो हमने मान लिया एक्स बराबर एक सेंटीमीटर है, ठीक है। अब ये एक सेंटीमीटर को हमें मीटर में बदलना है तो क्या करेंगे, सौ का भाग देंगे, ठीक, सौ का भाग देंगे तो एक्स बराबर हमारा कितना आ जाएगा, जीरो दशमलव जीरो एक मीटर। मीटर में क्यों बदला हमने, क्योंकि त्रिज्या हमें मीटर में दे रखी है। अब अर्धगोलाकार टंकी की बाहरी त्रिज्या, बाहरी त्रिज्या कौन सी, चित्र में देखिए ये वाली लाल वाली, ठीक है, एरो, ठीक है, ये आंतरिक त्रिज्या और चादर की मोटाई दोनों को जोड़ देंगे तो आंतरिक बाहरी त्रिज्या आ जाएगी हमारी कैपिटल आर। तो कैपिटल आर बराबर आंतरिक त्रिज्या धन लोहे की चादर की मोटाई एक्स, ठीक है, आर धन एक्स, आर एक मीटर है और एक्स कितना, जीरो दशमलव जीरो एक मीटर, तो एक दस एक धन जीरो दशमलव जीरो एक आ जाएगा, तो हमारा आर कितना आ जाएगा, एक दशमलव जीरो एक मीटर, ठीक है। तो ये जो टंकी है इसकी बाहरी त्रिज्या कैपिटल आर कितनी आ गई, एक दशमलव जीरो एक मीटर।
हमें इस अर्धगोलाकार टंकी की आंतरिक त्रिज्या दे रखी है एक मीटर और बाहरी त्रिज्या हमने निकाली एक दशमलव जीरो एक मीटर। और हम जानते हैं अर्धगोले के आयतन का सूत्र होता है दो बटे तीन पाई आर क्यूब, ठीक है। तो टंकी बनाने में लगे लोहे का आयतन कितना होगा, दो बटा तीन पाई, ठीक है, आर क्यूब नहीं रखेंगे, क्यों? क्योंकि हमें सिर्फ ये जो लोहा जितना लगा है, ठीक है, उसका आयतन बताना है। तो लो, कितना लोहे का आयतन लगेगा, ठीक है, इसका पूरा आयतन, बाहरी आयतन, उसमें से माइनस कर देंगे जो अंदर का आयतन है, ठीक है, क्योंकि अंदर तो पानी वगैरह भरा जाएगा, जो लोहे की चादर लगी है वो तो सिर्फ चारों तरफ लगी है, ठीक है। तो ये हो जाएगा बाहरी त्रिज्या का क्यूब माइनस आंतरिक त्रिज्या का क्यूब, ठीक है। अब मान रख देते हैं, दो बटा तीन पाई की जगह रख दिया हमने बाईस बटे सात, कैपिटल आर का मान है एक दशमलव जीरो एक, तो हमने एक दशमलव जीरो एक रख दिया, स्मॉल are है एक तो एक रख दिया, ठीक है। अब दो गुणा बाईस हो गया चवालीस, तीन गुणा सात हो गया इक्कीस, एक दशमलव जीरो एक का क्यूब आप निकालेंगे तो आपका आएगा एक दशमलव जीरो तीन जीरो तीन जीरो एक, और एक का क्यूब तो एक ही रहेगा, ठीक है। अब एक दशमलव जीरो तीन जीरो तीन जीरो एक में से एक को घटाएंगे तो हमें कितना मिलेगा, जीरो दशमलव जीरो तीन जीरो तीन जीरो एक। अब ये चवालीस बटे इक्कीस तो वैसा ही है, इसको गुणा कर लेंगे तो हमें प्राप्त होगा जीरो दशमलव जीरो छः तीन चार आठ, ठीक है, मीटर क्यूब। तो हम कह सकते हैं टंकी बनाने में लगे लोहे का आयतन होगा जीरो दशमलव जीरो छः तीन चार आठ मीटर क्यूब, और यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है दोस्तों। प्रश्न सात, प्रश्न सात में दोस्तों हमें कहा गया उस गोले का आयतन ज्ञात कीजिए जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर है, ठीक है। तो हम जानते हैं कि गोले का आयतन ज्ञात करने के लिए हमें उसकी त्रिज्या पता होना चाहिए, क्योंकि गोले के आयतन का सूत्र होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब, ठीक है। तो हमें पहले इसकी त्रिज्या निकालनी होगी गोले की, फिर हम इसका आयतन निकाल लेंगे। तो हम मान लेते हैं गोले की त्रिज्या आर है, ठीक है। गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र हमें पता है चार पाई आर स्क्वायर, ठीक है। और हमें प्रश्न में दिया गया है गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो चार पाई आर स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर के। तो हमने लिख दिया चार पाई आर स्क्वायर बराबर एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। अब पाई का मान रख देंगे, पाई है बाईस बटा सात, तो ये हो जाएगा चार गुना पाई की जगह बाईस बटे सात, आर का स्क्वायर बराबर एक सौ चौवन, ठीक है। अब इसको हल कर लेते हैं, चार गुणा बाईस एक साथ लिखा बटे सात गुणा आर स्क्वायर बराबर एक सौ चौवन। अब चार गुणा बाईस बटे सात को हम दाईं तरफ ले जाएंगे तो सात ऊपर चला जाएगा और चार गुणा बाईस नीचे चला जाएगा, तो आर स्क्वायर हो जाएगा एक सौ चौवन गुणा सात बटे चार गुणा बाईस, ठीक है। अब एक सौ चौवन में बाईस का भाग देंगे तो ऊपर मिलेगा हमें सात, ठीक है, तो ऊपर मिलेगा हमें सात, तो ये हो जाएगा सात गुणा सात और नीचे चार रह जाएगा, ठीक है। अब हम इसको लिख लेते हैं सात गुणा सात और चार को हमने लिख दिया नीचे दो गुणा दो। अब आर निकालना है हमें तो दूसरी तरफ ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा अंडर रूट, ठीक है, स्क्वायर को हटा देंगे तो आर हो जाएगा अंडर रूट के अंदर सात गुणा सात बटे दो गुणा दो, ठीक है। अब ये युग्म बन गया, ऊपर सात बाहर आ जाएगा, नीचे दो बाहर आ जाएगा, आर बराबर हमारा आ जाएगा सात बटे दो, सात बटे दो होता है तीन दशमलव पाँच, आर हमारा आ जाएगा तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो गोले की त्रिज्या ज्ञात कर ली हमने तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर।
ज्ञात कर लिया आर बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। हम जानते हैं गोले का आयतन का सूत्र होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब। मान रख देंगे तो गोले का आयतन होगा चार बटा तीन, पाई की जगह बाईस बटा सात रख देंगे, आर की जगह रख देंगे तीन दशमलव पाँच, तो ये हो जाएगा तीन दशमलव पाँच का क्यूब। ठीक है, चार बटा तीन को चार बटा तीन लिखा, बाईस बटा सात को बाईस बटा सात लिखा, तीन दशमलव पाँच के क्यूब को खोला तो हो गया तीन दशमलव पाँच गुणा तीन दशमलव पाँच गुणा तीन दशमलव पाँच। अब आप ध्यान दीजिए ये साढ़े तीन में ये सात का भाग देंगे तो हमें कितना मिलेगा जीरो दशमलव पाँच, तो यहाँ हमने लिख दिया जीरो दशमलव पाँच। बाकी की चीज़ को वही लिखा, चार बटे तीन को चार बटे तीन, बाईस बटे सात में से सात चला गया तो बचा बाईस, फिर ये जीरो दशमलव पाँच, फिर बाकी जो बचा उसको लिख लेंगे तीन दशमलव पाँच गुणा तीन दशमलव पाँच। अब ये चार गुणा बाईस गुणा जीरो दशमलव पाँच गुणा तीन दशमलव पाँच गुणा तीन दशमलव पाँच करेंगे तो हमें मिलेगा पाँच सौ उनतालीस, और नीचे बटे में तीन है तो बटे में तीन। ठीक है, अब पाँच सौ उनतालीस में तीन का भाग देंगे तो हमें मिलेगा एक सौ उन्यासी सही दो बटा तीन। ठीक है, क्योंकि शेषफल दो आएगा तो गोले का आयतन आएगा एक सौ उन्यासी सही दो बटा तीन सेंटीमीटर क्यूब, और यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है दोस्तों। प्रश्न आठ में दोस्तों हमें दिया गया है किसी भवन का गुंबद एक अर्ध गोले के आकार का है। ठीक है, आधे गोले के आकार का है गुंबद, अंदर से इसमें सफेदी कराने में चार सौ अंठानवे दशमलव नौ छह रुपये व्यय हुए, खर्च हुए। यदि सफेदी कराने की दर दो रुपये प्रति वर्ग मीटर है तो ज्ञात कीजिए। पहले भाग में पूछा गुंबद का आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और दूसरे भाग में पूछा गुंबद के अंदर की हवा का आयतन। ठीक है, तो पहले पहले भाग को हल कर लेते हैं। हमें दिया गया गुंबद में सफेदी करने का कुल व्यय कितना है, चार सौ अंठानवे रुपये छियानवे पैसे। ठीक है, सफेदी करने की दर कितनी दे रखी है, दो रुपये प्रति वर्ग मीटर। ठीक है, तो दोस्तों जो उसका क्षेत्रफल है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल गुंबद का, और को अगर गुणा करें हम सफेदी कर, कराने की दर से तो हमें क्या मिल जाएगा, सफेदी करने का कुल व्यय। ठीक है, तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल तो हमें पता नहीं है, लेकिन सफेदी करने की दर कितनी दे रखी है, दो रुपये प्रति वर्ग मीटर, तो उसकी जगह हमने रख दिया दो, और सफेदी कराने का व्यय कितना दिया हुआ है, चार सौ अंठानवे रुपये छियानवे पैसे, तो इसकी जगह रख दिया हमने चार सौ अंठानवे रुपये छियानवे पैसे। अब ये दो को दाईं तरफ ले जाएंगे तो दो नीचे चला जाएगा, तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा हमारा चार सौ अंठानवे रुपये छियानवे पैसे बट्टे दो। ठीक है, चार सौ अंठानवे दशमलव छियानवे में दो का भाग देंगे तो हमारा वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल आ जाएगा दो सौ उनचास दशमलव चार आठ मीटर स्क्वायर। ठीक है, क्योंकि दर क्या थी प्रति वर्ग मीटर, तो ये उत्तर हमारा किसमें आएगा, मीटर स्क्वायर में। तो हम कह सकते हैं कि गुंबद का आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है, दो सौ उनचास दशमलव चार आठ मीटर स्क्वायर, और यही हमारे प्रश्न के पहले भाग का उत्तर है दोस्तों। दूसरे भाग में हमसे पूछा है दोस्तों गुंबद गुंबद के अंदर हवा का आयतन कितना होगा, मतलब गुंबद का आयतन हमें पता करना है। ठीक है, गुंबद क्या था हमारा अर्धगोले के आकार का, अर्धगोले का आयतन होता है दो बटा तीन पाई आर क्यूब, तो आर होता है त्रिज्या, तो क्या हमें त्रिज्या पता है, नहीं पता है, तो हमें पहले त्रिज्या निकालनी पड़ेगी। तो हमने वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लिया, तो इसमें से हम त्रिज्या निकाल लेंगे। ठीक है, तो हम मान लेते हैं कि गुंबद की त्रिज्या आर है, ठीक है, अर्ध गोले के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र हमें पता है दो गुणा पाई गुणा आर स्क्वायर। तो दो गुणा पाई गुणा आर स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, दो सौ उनचास दशमलव चार आठ के। तो दो गुणा पाई आर स्क्वायर हो गया दो सौ उनचास दशमलव चार आठ मीटर स्क्वायर के बराबर। ठीक है, पाई की जगह रख देंगे हम बाईस बटे सात, दो गुणा बाईस बटे सात गुणा आर स्क्वायर हो जाएगा दो सौ उनचास दशमलव चार आठ के बराबर। दो गुणा बाईस हो जाएगा चवालीस। ठीक है, तो ये चवालीस बटे सात गुणा आर स्क्वायर हो जाएगा दो सौ उनचास दशमलव चार आठ। अब हमें आर निकालना है तो ये चवालीस बटे सात को दाईं तरफ ले जाएंगे तो सात बटे चवालीस हो जाएगा ये। ठीक है, तो ये आर स्क्वायर हो जाएगा दो सौ उनचास दशमलव चार आठ गुणा सात बटे चवालीस। अब इसको हल करेंगे दो सौ उनचास दशमलव चार आठ गुणा सात बटे चवालीस को, तो हमें मिलेगा उनतालीस दशमलव छह नौ। तो आर स्क्वायर हमारा आ जाएगा उनतालीस दशमलव छह नौ। अब इसका अंडर रूट लेंगे उनतालीस दशमलव छह नौ का, तो इधर हमें आर मिल जाएगा। ठीक है, स्क्वायर हटाएंगे तो इधर अंडर रूट आ जाएगा, तो अंडर रूट उनतालीस दशमलव छह नौ, उनतालीस उनतालीस दशमलव छह नौ का अंडर रूट लेंगे तो हमें आर मिल जाएगा छह दशमलव तीन मीटर। तो त्रिज्या मिल गई हमें गुंबद की आर बराबर छह दशमलव तीन मीटर। गुंबद की त्रिज्या निकल गई, अब तो बहुत ही आसान है। हमें पता है अर्ध गोले के आयतन का सूत्र दो बटा तीन पाई आर क्यूब, मान रख देंगे तो दो बटा तीन पाई की जगह रख दिया बाईस बटे सात, आर की जगह रखा छह छह दशमलव तीन, तो ये हो जाएगा छह दशमलव तीन का क्यूब। अब छह दशमलव तीन का क्यूब है तो तीन बार लिख देंगे छह दशमलव तीन गुणा छह दशमलव तीन गुणा छह दशमलव तीन। ठीक है, अब आप ध्यान से देखिए इधर ये जो छह दशमलव तीन है इसको हमें भाग देना है सात और इक्कीस से, सात तिया होता है इक्कीस, इक्कीस में छह दशमलव तीन का भाग देंगे तो हमें मिलेगा जीरो दशमलव तीन। ठीक है, तो गुंबद का आयतन आ जाएगा हमारा दो गुणा बाईस गुणा जीरो दशमलव तीन गुणा छह दशमलव तीन गुणा छह दशमलव तीन। ठीक है, इस पूरे को गुणा कर लेंगे तो हमें गुंबद का आयतन प्राप्त हो जाएगा पाँच सौ तेईस दशमलव नौ जीरो आठ मीटर क्यूब। तो हम कह सकते हैं कि गुंबद के अंदर कितनी हवा का आयतन होगा, गुंबद के अंदर की हवा का आयतन होगा पाँच सौ तेईस दशमलव नौ जीरो आठ मीटर क्यूब। यही हमारे प्रश्न के दूसरे भाग का उत्तर है दोस्तों। प्रश्न नौ में दोस्तों हमें दिया गया है लोहे के सत्ताईस ठोस गोलों को पिघलाकर जिनमें से प्रत्येक की त्रिज्या आर है और पृष्ठीय क्षेत्रफल एस है, एक बड़ा गोला बनाया जाता है, उस बड़े गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल एस डैश है, तो ज्ञात कीजिए। प्रश्न के दो भाग हैं, पहले भाग में हमें पूछा है नए गोले की त्रिज्या आर डैश क्या होगी और दूसरे भाग में हमें पूछा है एस और एस डैश का अनुपात क्या होगा। एस है छोटे गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल और एस डैश है बड़े गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो दोनों गोलों के पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात पूछा है। तो आइए हम पहले पहले भाग को हल कर लेते हैं। हमें दिया गया छोटे गोले की त्रिज्या कितनी दे रखी है हमको, आर दे रखी है, तो हमने लिख लिया। बड़े गोले की त्रिज्या में कितनी दे रखी है, नए गोले की मतलब बड़े गोले की आर डैश, वो लिख लिया हमने। हम जानते हैं गोले के आयतन का सूत्र होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब। ठीक है, जो बड़ा गोला है वो सत्ताईस छोटे छोटे गोलों से मिलकर बना है, पिघलाकर बनाया है। ठीक है, तो बड़े गोले का आयतन कि, कि, किसके बराबर होगा, सत्ताईस छोटे गोलों के आयतन के बराबर। ठीक है, तो हम लिख लेते हैं बड़े गोले का आयतन बराबर सत्ताईस गुणा छोटे गोले का आयतन।
बड़े गोले का आयतन कितना होगा, चार बटा तीन पाई आर क्यूब। आर मतलब बड़े गोले की त्रिज्या, बड़े गोले की त्रिज्या कितनी है, आर डैश, तो आर की जगह क्या रख देंगे, आर डैश, तो ये हो जाएगा चार बटा तीन पाई आर डैश क्यूब, ठीक है, बराबर सत्ताईस, तो सत्ताईस रखा गुणा छोटे गोले का आयतन, छोटे गोले का आयतन होगा चार बटा तीन पाई आर क्यूब, आर मतलब छोटे गोले की त्रिज्या, छोटे गोले की त्रिज्या आर ही है तो हमने आर रख दिया, ठीक है। अब ये जो चार बटा तीन है, इस चार बटा तीन को दाएं वाले चार बटा तीन से काट देंगे, फिर बाएं वाले पाई को दाएं वाले पाई से काट देंगे, ठीक है। तो क्या बचेगा हमारा, आर डैश क्यूब बराबर सत्ताईस गुणा आर क्यूब, तो हमने लिख दिया आर डैश क्यूब बराबर सत्ताईस गुणा आर क्यूब। सत्ताईस को हम लिख सकते हैं तीन का क्यूब, ये सत्ताईस होगा तीन गुणा तीन गुणा तीन, तो आर डैश क्यूब बराबर हो गया तीन का क्यूब गुणा आर क्यूब, ठीक है। तीन का क्यूब गुणा आर क्यूब को हम लिख सकते हैं तीन गुणा आर का क्यूब, ठीक है, तीन गुणा आर का क्यूब, तो आर डैश क्यूब बराबर है तीन गुणा आर का क्यूब, ठीक है। दोनों क्यूब है तो दोनों बराबर होंगे आपस में, तो आर डैश होगा तीन आर या थ्री आर, ठीक है। और यही हमारे प्रश्न का उत्तर होगा। नए गोले की त्रिज्या होगी तीन आर, मतलब छोटे गोले की त्रिज्या का तीन गुना होगा, ठीक है। तो हमारा उत्तर आ गया आर डैश बराबर थ्री आर. प्रश्न के दूसरे भाग में हमें पूछा है एस और एस डैश का अनुपात, मतलब छोटे गोले और बड़े गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात, ठीक है। तो हमें छोटे गोले की त्रिज्या पता है आर, बड़े गोले की त्रिज्या आर डैश पता है वो किसके बराबर है, तीन आर के, जो हमने पहले भाग में निकाला था, ठीक है। हम जानते हैं गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है चार गुना पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो छोटे गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल एस दिया हुआ है, एस किसके बराबर होगा, चार गुणा पाई आर स्क्वायर के, ठीक है, क्योंकि छोटे गोले की त्रिज्या आर ही है। बड़े गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल एस डैश दे रखा है, एस डैश किसके बराबर होगा, चार गुणा पाई आर स्क्वायर, आर मतलब बड़े गोले की त्रिज्या, बड़े गोले की त्रिज्या कितनी है आर डैश, तो उसकी जगह रख दिया हमने आर डैश, ठीक है। अब आर डैश का मान कितना, तीन आर, तो आर डैश की जगह रख देंगे हम तीन आर, तो एस डैश हो जाएगा चार गुणा पाई गुणा तीन आर का स्क्वायर, ठीक है। इसको हल करेंगे तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ और आर का स्क्वायर आर स्क्वायर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा चार पाई गुणा नौ गुणा आर स्क्वायर, ठीक है। इसको और अच्छे से लिख लेते हैं हम, तो ये हो जाएगा नौ गुणा चार पाई आर स्क्वायर, ठीक है। नौ को आगे ले गए, बाकी चार पाई आर स्क्वायर, तो एस डैश आ गया हमारा नौ गुणा चार पाई आर स्क्वायर. अब हमें निकालना है एस और एस डैश का अनुपात। एस की जगह क्या रख देंगे, चार पाई आर स्क्वायर, तो एस की जगह रख दिया चार पाई आर स्क्वायर, और एस डैश की जगह रख, क्या रख देंगे, नौ गुणा चार पाई आर स्क्वायर, तो एस डैश की जगह रख दिया नौ गुणा चार पाई आर स्क्वायर. अब ऊपर वाले चार पाई आर स्क्वायर से नीचे वाला चार पाई आर स्क्वायर कट जाएगा, तो एस बटा एस डैश कितना आ जाएगा हमारा, एक बटा नौ। तो हम कह सकते हैं एस और एस डैश का अनुपात क्या, एस अनुपात एस डैश कितना होगा, एक अनुपात नौ, ठीक है। और यही हमसे पूछा है एस और एस डैश का अनुपात, तो एस अनुपात एस डैश कितना होगा, एक अनुपात नौ। तो एक अनुपात नौ ही हमारे इस प्रश्न के दूसरे भाग का उत्तर है दोस्तों। प्रश्न दस में दोस्तों हमें दिया गया है दवाई का एक कैप्सूल तीन दशमलव पांच मिलीमीटर व्यास का एक गोला है, ठीक है। गोले के आकार का कैप्सूल है, बेलन के आकार का नहीं है, ये याद रखिएगा इस प्रश्न में, ठीक है।
इस कैप्सूल को भरने में कितनी दवाई मिलीमीटर क्यूब में आवश्यकता होगी, मतलब उस जो कैप्सूल है गोला गोल कैप्सूल उसका आयतन निकालना है, ठीक है। तो इस तरह का कैप्सूल है हमारा ना, गोल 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 कैप्सूल है, ठीक है, बेलन के आकार का नहीं है, गोल है। तो इस गोल कैप्सूल का हमें आयतन निकालना है, ठीक है। तो हमें दिया हुआ है कैप्सूल का व्यास कितना है, डी बराबर साढ़े तीन मिलीमीटर। व्यास से कुछ नहीं होता, हमें त्रिज्या निकालनी पड़ेगी। तो कैप्सूल की त्रिज्या हो जाएगी आर बराबर डी बटा दो, व्यास बटा दो, व्यास है तीन दशमलव पाँच, तो ये हो जाएगा तीन दशमलव पाँच बटा दो, तो त्रिज्या आर बराबर आ जाएगी हमारी एक दशमलव सात पाँच मिलीमीटर। अब हम जानते हैं गोले के आयतन का सूत्र होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब, ठीक है, पाई का और आर का मान रख देंगे तो कैप्सूल का आयतन हो जाएगा चार बटा तीन गुणा बाईस बटे सात गुणा एक दशमलव सात पाँच का क्यूब, ठीक है, क्योंकि आर कितना है एक दशमलव सात पाँच, ठीक है। अब एक दशमलव सात पाँच के क्यूब को खोल लेंगे तो ये हो जाएगा चार बटा तीन गुणा बाईस बटा सात, तो वही एक दशमलव सात पाँच गुणा एक दशमलव सात पाँच गुणा एक दशमलव सात पाँच, ठीक है। अब एक दशमलव सात पाँच गुणा चार होगा हमारा सात, ठीक है, एक दशमलव सात पाँच और गुणा चार क्या होगा सात, तो इन दोनों से ये सात कट जाएगा, ठीक है। तो हमारा कितना बचेगा यहाँ पे बाईस बटा तीन, ठीक है, ये बाईस बचेगा और ये तीन बचेगा नीचे वाला, फिर एक दशमलव सात पाँच और एक दशमलव सात पाँच, तो ये हो जाएगा बाईस बटा तीन गुणा एक दशमलव सात पाँच गुणा एक दशमलव सात पाँच, ठीक है। अब इसको हल करेंगे बाईस गुणा एक दशमलव सात पाँच गुणा एक दशमलव सात पाँच, तो हमें मिलेगा सड़सठ दशमलव तीन सात पाँच, और बटे में कितना है तीन, तो बटे में है तीन। अब तीन से इसको भाग देंगे तो हमें मिलेगा बाईस दशमलव चार छह मिलीमीटर क्यूब, ठीक है, लगभग, ठीक है, क्योंकि ये आगे भी होगा, हमने दो अंकों तक इसको सीमित कर दिया है दशमलव के बाद, ठीक है। तो हम कह सकते हैं अतः कैप्सूल को भरने के लिए लगभग बाईस दशमलव चार छह मिलीमीटर क्यूब दवाई की आवश्यकता होगी, ठीक है, और यही हमारा उत्तर होगा, क्या, लगभग बाईस दशमलव चार छह मिलीमीटर क्यूब। ये हमारे प्रश्न का उत्तर है दोस्तों।
उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और अपने सभी हिंदी माध्यम के दोस्तों को हमारे चैनल के बारे में और हमारे वीडियो के बारे में बताएं, ताकि हिंदी माध्यम के अधिक से अधिक छात्र हमारे चैनल और वीडियोस का अधिक से अधिक लाभ ले सकें। धन्यवाद दोस्तों।